जैहिंद किसान भाईयों किसान भाईयों आज मैं आप लोगों के लिए मैसी फरगुशन 10-35 डिया टेक्टर के ओपर वीडियो लाया हूँ यह टेक्टर कुछ खास है किसान भाईयों आज का जो वीडियो रहेगा यह बहुत ही मस्त और बहुत ही बड़िया वीडियो रहेगा आप लोगों के लिए और जो किसान बाई टेक्टरों के सोकिन है ना उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही खास रहेगा क्यों खास रहेगा ये तो आपको आगी वीडियो मालूम चल जाएगा जब आप पूरा वीडियो देखोगे लेकिन उससे पहले माँ आपको बता दू कि आज की वीडियो माप लोगों का मोडल कौन सा है ये कहां पर आपको मिलेगा इसकी केमत कितनी किसान बाई अभी मांग रहे हैं कंडिशन कैसी है टेक्टर रीपेंट है या साथ की कंडिशन आपको मिलेगा इन सभी बातों की जानक आज की वीडियो में आपको आगे देने वाला हूं तो किसान भाईयो सबसे पहले इस टेक्टर के मोडल के बारे में हम बात कर लेते हैं इस टेक्टर का जो मोडल है न किसान भाईयो वो बता दो आपको फिर और बात करेंगे 266 मोडल ये टेक्टर है किसान भाईयो जी हां किस आपको विश्वास करना पड़ेगा जिस तरीके से मैंने विश्वास किया है उसी तरीके से आप लोगों को भी मेरी बातों पर विश्वास करना पड़ेगा देखने से आपको विश्वास नहीं होगा इस टेक्टर के ओपर बातचीत करेंगे लेकिन यार उससे पहले आप लो विए बाते हो पी यह देखो किसान भाईओ यही तो बात है, आप लोगों को विश्वास नहीं होगा इसका जो ये पेंट है साथ का है किसान भाई ने इसे इतनी सेफटी से रखा है कमपनी कंडिशन माप को एरेक्टर मिलेगा, ये देखो आप इसकी जो रिम का कलर है यह कमपनी कंधिशन से आया है उर यह टाइर देख लो आप सारो टाइर इसमें यह दूसरे डिलवा दियाँ है दूसरी जोडि के टाइर है ये आपको बता दो किसान बाईवू जो पहले वाले टाइर थे न वो खड़ा होने की बज़े से टाइर गई ते बलडाने का मतलब समझते हो तो फिर आप कमेंट बोक्स में एक थमनेल का निशान बना के भीज देना तो किसान भाई यहां पर आप देख रहे हैं जो टायर बलडाने का आर्थ होता है वह ताय यहां पर टायरों में दराडें हो जाती है अलग अलग जगे इस तरीके के टायरों को पटने को टायर बलडाना बोलते हैं किसान भाई हो इस टैक्टर में दूसरे टायर लगा देगे हैं वह टायर इसलिए लगा देगे कि जो पहले वाले टायर थे वह बैड़ा गए थे इस तरीके से उनमें जगा-जगे गैफ हो गए थे इस वजए से नई टाय आपको company condition मिल जाएगी सिर्फ battery किसान भाई ने change करवाई यह ओल इसका change करवाते रहते हैं वो यहां पर आप इसको दूसरे तरफ से भी देख सकते हैं ट्रक्टर को दूसरे तरफ से जब आप ट्रक्टर को देखोगे तो इस तरीके से आपको इसमें देखने को मिल जाएगी पीछे वाली और पीछे वाला टाइर यहां पर आपको देखने को मिल जाएगे इसमें नई टाइर दलवा दे गे हैं और इस ट्रक्टर के जो नई टाइर भी है या आपको बता दू कितने परसेंट के आस पास होंगे तो 80 से लेकिन 90 परसेंट के बीच में आपको ये टायर देखने को मिल जाएंगे किसान बाइयो तो इतने टायर आपको इस टायर में बर्तवान में देखने को मिल जाएंगे इस तरिके से इसमें छतरी आपको लगी हुई मिल जाएगी आप यहाँ पे देख सकते हैं साथ यह मरगाटों की इस्तिति आप यहाँ पे देख सकते हैं किसान भाईयों किसान भाईयों टेक्टर की पूरी कंडिशन ओके है यहां पर फंटे देख सकते हैं मरगाटों पर वाइरिंग वगरा सब कुछ कंपनी की मिल जाएगी लाइटे वगरा भी आपको इसमें कंपनी की लगी हुई मिल जाएगी वाइरिंग कंपनी की मिल जाएगी टैक्टर की लगी हुई model 2006 लेकिन आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा कि इस condition में यह टेक्टर हो सकता है किसान भायो मुझे भी विश्वास नहीं हुआ था आपको यह टेक्टर इतना पुराना होने के बावजुद भी ऐसी condition में हो सकता है किसान भायो यहाँ पर मापको इसको pump के पास से दिखा देता हूँ तो जहाँ आप pump के पास से टेक्टर को देखोगे तो कहीं पर leakage बेगर आपको बिल्कुल नजर नहीं आएगा पूरा टेक्टर एकदम सांदार और जबरदस्त condition में आपको इस देखने को मिल जाएगा बारी की से में आपको एक एक चीद दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं किसान भायो फिल्ट्रों का कलर भी आप यहाँ पर देख लेगे साथ के कलर में आपको इस टेक्टर पूरा इसे देख लो ऑगर वीडियो को लाइक नहीं किए है तो यार लाइक जरूर कर देना चैनल को forecasts कर लेना और बैल आइकन को भी लेना तो किसान भायो बात कर लेते है इस टेक्टर के नमबर के का पर आपको मिल जायेगा और उसके नमबर के थो इस टेक्टर के इस तरीके से आपको ये मिल जाएगी के पास से, और इस शीट के नीचे से आप याँपे पूरे टेक्र को देख सकते हैं साथी हो, साथी हो मैं आगे आपको इस टेक्र का वीडियो भी दिखाने वाला हो वीडियो में आप लोगों के लिए लेके आया हो ये तो हलके-लके सिलाइड हैं जो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ ये टैक्टर के नमबर आप यहाँ पे देख सकते हैं किसान भाई हो सामने से टैक्टर आपको इस तरीके से नजर आएगा किसान भाई हो टेक्टर बहुत ही जबरदस्त और सांदार है किसान भाई यो बस आप तो इसको अगर खरीबना चाते हो ना तो बस नीचे डिस्क्रिप्शिन में चले जाओ वहाँ से किसान भाई के नमबर लो और सिधे बात चित करो टेक्टर के बादे में इस तरी किसा आपको सामने से टेक्टर नजर आएगा ये देखे आप इसकी साथ की लाइट ये लगे होगी है अभी तो टेक्टर में आप यहाँ पी देख सकते हैं कलर बगार बहुत ही फैस्ट क्लास ये टेक्टर है यह जो टेक्टर है किसान भाईयो आपको मिलेगा जोटकुर के अंदर अब बात कर लेते हैं इस टेक्टर के वीडियो के उपर तो चलते हैं अब वीडियो पर किसान भाईयो यहाँ पर हम देख लेते हैं इस टेक्टर का वीडियो इस वीडियो में आपको ये पूरा ट्रेक्टर आगे से लेके पीछे तक, दाएं से लेके बाएं तक, उपर से लेके नीचे तक, सबी जगें से नजर आ जाएगा। चलते हैं इस ट्रेक्टर का वीडियो अब हम देखे लेते हैं किसान भाईयों किसान बायू यहाँ पर आपको इटेक्टर सामने से नजर आ रहा है किस तरह की कंडिशन है यह सामने वाला टायर आप यहाँ पर देख सकते हैं साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं किसान बायू पंप के पास से टेक्टर को इस तरीके से आपको pump के पास से filter के पास से नजर आएगा इस seat के नीचे से ये kilts देख सकते हैं आप यहाँ पर यह filter देख सकते हैं यहाँ पर टेक्टर के सारी condition आप यहाँ पर देख सकते हैं यह पीछे वाला टायर आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं तोड़ी पर बोलता उख जाता हूँ तो आप इसकी आवाज सुने पहले अच्छी तरीकिसे आ यहाँ पर किसान भाई आपने टैक्टर को देख लिया है और टैक्टर के आवाज भी आप लोगों ने सुनी है तो इतनी जबरदस्त और सांदार आवाज इस्टैक्टर की है टेक्टर की कंडिशन बहुत जबरदस्ता है सांधार है आप यहाँ पी देख सकते हैं अब बात रही इस टेक्टर की कीमत के बारे में चलो आप बात कर लेते हैं इसकी कीमत के बारे में तो किसान भाई यो इस टेक्टर की जो कीमत किसान भाई मांग रहे हैं वो सुनके आप तो थोड़ा दख्का लगएगा कि इतनी कीमत लेकिन फिर भी आप सोच सकते हो जगागा टैक्टर की कंडिसन ऐसी है तो कीमत तो फिर बनती है ना तो किसान भाई यो अब बात कर ले किमत की तो 4,00,000 रुपे किसान भाई इस टेक्टर की किमत मांग रहे हैं और किसान भाई ये और बोल रहे हैं कि अगर आपके पास 4,00,000 रुपे हो तब ही आप हमसे बात करना वरना बात मत करना इस टेक्टर के बारी में किसान भाई यो टेक्टर की कंडिशन देखने से तो लगता है कि कीमत ठीक ठाक मांग रहे हैं लेकिन अगर इसकी मोडल को देखा जाए ना तो 2.6 मोडल है वो 2.6 मोडल के तो ऐसे तो ज़्यादा लग रहे हैं कीमत लेकिन इसकी condition है ना टेरेक्टर की बहुत ही लाजवाब है condition आपको मैंने पूरी टेरेक्टर की condition ऐसे दिखा दिये चारो तरफ से और चारो तरफ से आप भी देखके समझ गए होंगे कि केमत वास्तों में सही मांग रहे हैं जो टेरेक्टर 2678 मोडल टेरेक्टर थे इनका average काफी बढ़िया था यह टेरेक्टर है जो डीजल की खपत बहुत ही कम करते हैं आप लोग यह सब जानते हो तो इसलिए इस टेरेक्टर की केमत भी ज़्यादा किसान भाई मांग रहे हैं अगर आपको यह टेरेक्टर इतनी किमत में खरिदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाना वहाँ से किसान भाई के नमबर लेना अब आपको बता दो किसान भाई के नमबर लेकी किसान भाई से बाचित कर सकते हैं तो किसान भाई ओ, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देना, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, पैल आइकन तबा देना, और वीडियो को सेर भी कर देना, अगर आप लोगों के पास भी कोई करसी अंतर है, टेक्टर, ट्रोली, थ्रेसर, मसिन, और उसे आप बेचना चाहते हो, तो आप हमारे नमबरों के हमसे संपरक कर लेना, तो फिर मिलते हैं किसान भाई ओ, एक और वीडियो में, एक और ऐसे ही, चांदार टेक्टर के साथ, तब तक आप हमें दीजिया गया, जहिंद किसान भ